Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कैरोट कंपनी की ओर से आने वाला carote non stick frying pan. तो आप भी सोचो कि अच्छा सा फ्राइंग पैन परचेस करने के लिए, और अमेज़न पे आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट फ्राइंग पैन देखने को मिल जाएंगे, पर बहुत सारे Non Stick Frying Pan रहते हैं उसके ऊपर एक हार्मफुल कोटिंग रहती है, तो जिसके अंदर फूड वगैरह कुकिंग करना बेहतरीन नहीं होता है। तो आपको एक ऐसा फ्राइंग पैन चाहिए जिसके अंदर आपको कोई भी हार्मफुल कोटिंग भी ना देखने को मिले और ऊपर से जो कि नॉन स्टिक भी रहे। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए hundred percent without harmful coating वाला एक बेहतरीन सा फ्राइंग पैन लेके आया हूँ। तो ये कैरोट कंपनी की ओर से आता है, तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आपको देखना है तो आप देख सकते हो। तो इस वीडियो में इसका unboxing करूंगा, ओवरऑल जो कि डिजाइन और लुक के बारे में बात करेंगे, बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करेंगे और लास्ट में मैं आपको टेस्ट करके भी बताऊंगा, जैसे कि इसके अंदर आमलेट बना के या फिर कोई सब्जी बना के भी बताऊंगा और कितना कम ऑयल यूज होता है ये भी चीज मैं आपको इस वीडियो में पूरा बताऊंगा। सो कुछ इस टाइप का आपको बॉक्स पैकिंग देखने को मिल जाएगा। तो चलो अब हम इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो अनबॉक्स करने के बाद में आपको देखने को मिलेगा फ्राइंग पैन, और फ्राइंग पैन के ऊपर ही जो कि यूजर मैनुअल अटैच है। तो आप इस यूजर मैनुअल को जो कि फ्राइंग पैन से रिमूव कर लेना है और आप इसे रीड करना चाहते हो तो रीड कर सकते हो, और इस वीडियो में सारी चीजें मैं डिटेल में बता दूंगा। तो कुछ इस टाइप का आपको फ्राइंग पैन देखने को मिल जाएगा। अब इसके साइज की बात करें, अराउंड आपको ये 24 सेंटीमीटर के करीब है और ओवरऑल फ्राइंग पैन की वेट की बात करें 1.3 किलोग्राम का वेट है। अब लुक की बात करें तो आपको ये White कलर, White और क्रीम कलर का आपको मिक्सचर देखने को मिल जाएगा। बहुत ही प्रीमियम लुक देगा। वो जैसे कि अंदर के साइड में आपको हल्के हल्के छोटे छोटे रेड रेड डॉट जैसे भी देखने को मिलेगी, जिसके कारण ये और भी बेहतरीन और अच्छा लगेगा आपके किचन में। अब इस फ्राइंग पैन की थिकनेस की बात करें तो आपको 4 एम एम का थिकनेस देखने को मिल जाएगा। 5 प्लाई रोबस्ट ग्रेनाइट को यूज किया गया है, जिसके कारण ये एक स्क्रैच रेसिस्टेंट भी है। अब बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में आपको स्टेनलेस स्टील प्लस एल्यूमिनियम देखने को मिल जाता है, जिसके कारण इसके अंदर हीटिंग की टेक्नोलॉजी बहुत ही ज्यादा बेहतरीन है। तो ये कम गैस पे भी बहुत ही ज्यादा और बेहतरीन तरीके से हीट होता है, तो आपका गैस का काफी ज्यादा बचत रहेगा और इसके अंदर आपका हीट भी जो कि बहुत लंबे टाइम तक स्टोर रहेगा। हैंडल की बात करें तो आपको एर्गोनॉमिक हैंडल देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ है और 100% वुडन को यूज किया गया है, तो जिसके कारण इसका ग्रिप भी बहुत ही बेहतरीन है और ये 100% आपको हीट रेसिस्टेंट देखने को मिल जाता है। तो कुछ भी चीज आप इसके अंदर कुक कर रहे हो तो ये गर्म रहता है, तो आप हैंडल को पकड़ के इधर उधर इसे लेके जा सकते हो और हैंडल थोड़ा भी गर्म नहीं होएगा। एज कंपेयर टू दूसरे कढ़ाई रहते तो उसके अंदर जो आयरन के हैंडल रहते तो कढ़ाई के साथ में हैंडल भी गर्म हो जाते हैं, तो जिसके कारण हमें क्लोथ वगैरह यूज करना पड़ता है। पर इसके अंदर आपको कोई भी क्लोथ वगैरह यूज नहीं करना पड़ेगा। हैंडल का शेप और डिजाइन एकदम परफेक्ट जगह पर दिया गया है, जिसके कारण आप इजिली इसे जो कि कैरी कर सकते हो और अपने फूड वगैरह जो भी है हॉल में, किचन में या फिर रूम में लेके जाना है तो इजिली आप ये कढ़ाई को लेके जा सकते हो। तो ये चीज बहुत ही बेहतरीन देखने को मिल जाती है इस हैंडल के थ्रू। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ये कढ़ाई कौन से कौन से चूल्हे पे वर्क करेगी। जैसे कि काफी सारे कढ़ाई रहते हैं वो ओनली इंडक्शन वाले पे वर्क करते हैं, तो कोई गैस वाले पे वर्क करता है, कोई हेलोजन वाले पे वर्क करता है। पर इस कढ़ाई को आप सभी चूल्हे पे यूज कर सकते हो, जैसे गैस हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, या फिर हेलोजन से चलने वाला इंडक्शन हो गया, या फिर ग्लास सिरामिक हो गया। तो ऑलमोस्ट सभी टाइप के चूल्हे पे ये कढ़ाई को आप यूज कर सकते हैं अपने फूड वगैरह कुकिंग करने के लिए।
अब इसके अंदर आप किस किस टाइप के डिश बना सकते हो, तो ऑलमोस्ट इसके अंदर आप सभी टाइप के डिश बना सकते हो। इंडिया में जितने भी टाइप के डिश बनते हैं सभी के सभी आप इसके अंदर बना सकते हो। और ऊपर से इंडिया में जो कि है ना काफ़ी ज़्यादा ऑयल को यूज़ किया जाता है, क्योंकि दूसरे कढ़ाई रहते हुए इसके अंदर ऑयल ज़्यादा डालने से खाना चिपकता नहीं है, जो कि नीचे स्टक नहीं होता है। पर इसके अंदर आपको नॉन स्टिक देखने को मिल जाता है, तो इसके कारण आप बहुत ही कम ऑयल यूज करके आप जो भी चीज़ कुक करना चाहते हो वो एकदम प्रॉपर तरीके से कुक कर सकते हो विदाउट स्टिक हुए इसके सरफेस पे। जो लोग डाइटिंग वगैरह को फॉलो कर रहे हैं, जिनको डॉक्टर ने प्रीफर किया हुआ है कम ऑयल को यूज़ करना है सब्जी वगैरह में, तो इनके लिए परफेक्टली कढ़ाई आपको देखने को मिल जाएगी। और विदाउट ऑयल में भी आमलेट, एग वगैरह कुछ इसके अंदर बनाना तो वो भी एकदम परफेक्टली इसके अंदर बन जाता है। वो मैं आपको आगे कुक करके भी बताऊंगा। और इसे आप परचेस करने के बाद में फर्स्ट टाइम यूज़ करते हो तो फर्स्ट टाइम यूज़ करने के पहले इसको आपको क्लीन कर लेना है थोड़ा सा हॉट वाटर से और डिटर्जेंट से। इसके बाद में इसको यूज़ करना स्टार्ट करना है। अब नेक्स्ट मैं थोड़ा सा ऑयल को यूज़ करके ऑमलेट बनाता हूँ, तो जो कि मैं दो एग का ऑमलेट बनाने वाला हूँ, तो मैं हल्का सा ऑयल जो कि इस कढ़ाई पे लगा देता हूँ। अब मैंने एग भी इसके अंदर डाल दिए, तो थोड़े टाइम के लिए इसे पकने देता हूँ। अब पकने के बाद मैं हैंडल को यूज़ करके मैं थोड़ा सा इसे आगे पीछे कर लेता हूँ, तो आप देख सकते हो थोड़ा भी हमारा एग स्टक नहीं हुआ है नीचे की ओर। अब ईजिली ये हमारा टर्न भी हो गया, तो एकदम परफेक्टली राउंड हमारा ऑमलेट भी बन चुका है। तो इसे मैं प्लेट में रिमूव कर देता हूँ। अब नेक्स्ट मैं आपको एक और सब्जी बना के दिखा देता हूँ। तो हल्के से ऑयल में हम ऑनियन को फ्राई कर लेते हैं, तो आप देख सकते हो ऑनियन हमारे फ्राई हो गए और थोड़े भी नीचे स्टक नहीं हुए और बहुत ही कम ऑयल को यूज किए। और उसके बाद में जैसे कि आप देख सकते हो इजी तरीके से मैंने मेरी पूरी कंप्लीट सब्जी भी बना ली, बहुत ही टेस्टी बनी है और हल्की भी अगल बगल में जो कि स्टक भी नहीं हुई है। और जब भी आप इसके अंदर फूड कुक करोगे तो इसके अंदर से स्मोक बहुत ही कम मात्रा में आएगा एज कंपेयर टू नॉर्मली दूसरे कढ़ाई के अंदर आपको बहुत ज़्यादा स्मोक देखने को मिलेगा। और घर में जो कि बहुत ज़्यादा जो कि मिर्ची वगैरह हो गई या फिर है ना कांदा वगैरह पकाते हो तो सभी के है ना खांसी वगैरह आने लगती है, जो कि वो स्मोक बहुत ज़्यादा रहता है और फैल जाता है। पर इस कढ़ाई के अंदर आप कुछ भी मिर्ची वगैरह या फिर कुछ भी तड़का वगैरह दे रहे हो तो जो कि बाहर जो भी लोग हैं उनको खांसी वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं आएगा। तो बहुत ही कम स्मोक जो कि देखने को मिलता है। वारंटी की बात करें तो अराउंड आपको 24 मंथ की वारंटी मिल जाती है, जैसे कि टू ईयर की। और यही प्राइस रेंज में दूसरे कढ़ाई है इनके अंदर आपको ओनली वन ईयर की वारंटी मिलती है। तो ये चीज़ इसके अंदर बेनिफिट दिया गया है, वारंटी आपको टू ईयर की कंप्लीट है ओवरऑल प्रोडक्ट पर। सो अब लास्ट क्वेश्चन आता है इसे क्लीन करना। तो क्लीन करना बहुत ही सिंपल है, नॉन स्टिक है, तो जिसके कारण आपको है ना ज़्यादा फोर्स वगैरह या फिर दम वगैरह लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही सिंपल तरीके से ये क्लीन हो जाता है। और ऊपर से नॉन स्टिक होने के कारण बहुत ही कम डिटर्जेंट और वाटर का यूज होता है, जो कि क्लीन होने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, तो टाइम का भी बहुत ज़्यादा बचत हो जाता है। तो ऑलमोस्ट इस कढ़ाई के बारे में मैंने सभी चीज़ डिटेल में बता दी है। कुछ भी चीज़ मैं भूल गया हूँ तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो इसकी Product Link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप बाय करना चाहते हो तो डायरेक्ट आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो। और कैरोट कंपनी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, जैसे डोसा तवा हो गया, इससे बड़ी साइज की कढ़ाई हो गई, या फिर डिफरेंट डिफरेंट साइज में जो भी किचन के अप्लायंस है वो सभी की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप देखना चाहते हो तो देख लीजिए। तो आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, ये वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी Interesting Video चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.